वीडियो में हम क्लास एट न्यू लॉंगमेन विस्ताज चाप्टर नमबर फाइव हिस्ट्री के उसका पार्ट टू पढ़ेंगे तो हम पेज नमबर थर्टी वन दमुंदाज से स्टार्ट करते हैं छोटा नाकपुर में एक और ट्राइब जो के मुंदाज थी उन्होंने 1831 में रिवॉल्ड किया जो की होस के द्वारा जॉइन किया गया अब रिवॉल्ड लार्ज एरिया में फैल गया था जिसमें रांची, हजारी बाग, पाला माव और मान भुम रिवॉल्ड को केवल मार्च 1832 एकस्टेंसिव में एकस्टेंसिव मिलिटरी ऑपरेशन के बाद ही दबाया जा सका हाला कि होस के होस की इच्छा नहीं थी सम्मिट करने की और 1836 और 1837 में फिर से उनके अगेंस military operations किये गए जब तक उन्होंने हार नहीं मानी 1899 से 19 में बिर्सा मुंडा 1875 से 19 ने राची के अराउंड चारो ओर रिवॉल्ड किया मुंडाज बाहरी लोगों द्वारा लगतार बढ़ते अतिक्रमन यानी की इंक्रोच्मेंट से व्यथित यानी की अगरीव्ड थे बिर्सा मुंडा का जनम और पालन पोशन चायबासा में एरिया में हुआ था जो आजकल जहारकंड में है और दिकस के खिलाफ मुंडास के वे द्रोह की दास्ता सुनकर बढ़े हुए थे जब वे बढ़े हुए तो वे अपने रिफॉर्मिंग आइडिया के कारण मुंडा ट्राइब्स के लीडर बने उन्होंने मुंडास से निवेदन किया कि मुंडास शराप पीने पीना छोड़े और जादू तोने को छोड़े ताकि पास्ट के ओल्ड एज यानी स्वर्ण य लेंडर्स और जमिंदार्स को छोटा नाकवर से बाहर करने की आशा की। को ब्रिटिश के खिलाफ जुटाने और एकटा करने में समझ थे बिर्सा मुंडा 1895 में जेल गए और दो साल के बाद रिलीस किये गए उसके बाद बिर्सा ने लोगों को जुटाना शुरू करा और ब्रिटिश को रवाना बोला बिर्सा के फॉलोवर्स ने पुली स्टेशन्स और चर्ट्स को तारगेट किया और बिर्सा रूल का खुद का फ्लाग होईस्ट किया 1900 में बिर्सा की कोलेरा के कारण मौत हो गई बिर्सा की डेट के तुरंद बाद ब्रिटिश मुन्डा मूव्मेंट को दबाने में सफल हो गई अब हम ट्राइबल रिवाल्ड इन नौर्थ इस्ट पढ़ेंगे 1829 में खासीज जो असाम के पहाड़ी शेत्रों में रहते थे उन्होंने बिर्टिश के खिलाफ रिवाल्ड किया बिर्टिश एक रोड कंस्ट्रक्शन करना चाहते थे जो खासीज के लांड से गुजरनी थी खासीज ने रिजेंटेड यानि नाराज हुए खासीज ने डिसाइड किया कि बिर्टिश को अब ना सिर्फ हिल्स से बलकि आसाम के प्लेन से भी बाहर निकाल देंगे उन्होंने अपने आपको यू बोर मनिक और यू टिरोट सिंग के अंडर तयार किया में 1829 में अब एक ट्राइब्स की बात करते हैं नागाज हैं जिनका नाम है नागाज इन्होंने 1849 में ब्रिटिश के अगेंस्ट एक रिवाल्ड किया जो की 1850-1851 में सप्रेस यानि की दबा दिये गया था नौर्थ इस रीजिन में ब्रिटिश रूल में कुछ और पॉपिलर मॉवमेंट्स हैं यानि की पॉपिलर मॉवमेंट्स हुए जैसे की 1836 में मिशमिज का रिवाल्ड 1839-1844 के बीच असम में खामती रिवेलियन 1842 और 1844 में लुशायास का रिवाल्ड 1860-1862 में जैंदिया हिल्स का सिंतेंग्स का रिवाल्ड 1872-1873 में सफलास का रिवाल्ड 1882 में चैचर का कच्चा नागाज की अपराइजिंग और 1904 में मनिपुर में एक विमिन का वार तो ये कुछ रिवाल्ड सुए थे मिखालाय में ब्रिटिश गवर्मेंट एक स्ट्राटेजिक रोड बनाना चाहती थी जो ब्रह्मगुत्र और सुर्मा वैली के बीच रोड लिंक बनती जो की खासी हिल्स पर कंट्रोल करके ही पॉसिबल था पर मिखालिय की ट्राइब्स ने इसे ट्राइब्स के हाबिटेशन एरिया में ब्रिटिश का इंटरफेरेंस माना तो ट्राइब्स ने ब्रिटिश गवर्मेंट के अगेंस्ट रिवॉल्ट कर दिया यूकाइंग नौंगबा की लीडर्शिप में 1829 तो 1844 और 1849 में लशाल, हिल्स और मनीपुर और त्रिपुरा के हिल रीजन के इन्हाबिटेंट कक्कीज ने ब्रिटिश टेडरीज पर अटाक किया पर उन्हें 1850 में सब्मेट करना पड़ा आगे एक टेबल दी हुई है जिसमें 1765 से 1929 के कुछ ट्राइबल मूवमेंट्स दिये हुए है तो टेबल में दिया हुए है चिवार्स 1768 और 1832 बिल्स 1818 तो 1848 कोलीस 1824 तो 1848 और बाकी कुछ और दिये हुए है अब आगे इंडिया के दूसरे पार्ट्स में जो रिवॉल्ट हुए है ये देखते हैं तो 1857 के रिवॉल्ट के पहले और बाद में इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में रिवॉल्ट हुए जैसे कि गुजरात में नायकाड़ा फॉरेस्ट ट्राइब ने 1868 में एक पुलीस स्टेशन पर अडाक किया और ये मान कर अटाक किया कि विवॉल्टिश को एलिमिनेट कर देंगे और धर्मराज इस्टैबलिश करेंगे फिर बाद में कोया और खोना ट्राइबल्स ने ओवरलॉड के अगेंस्ट रिवॉल्ट किया ये ओवरलॉड ब्रिटिश प्रोटेक्शन के अंडर में थे ओवरलॉड मतलब चीफ या मास्टर 1879 में मेजर रिवॉल्ट हुआ जिसमें 5000 स्क्वेर किलो माइल्स स्क्वेर माइल्स से तो कम का एरिया अफेक्ट नहीं किया होगा इसे मदरास इंफांटरी मदरास रेजिमेंट यानि कि पैदल से न के छे रेजिमेंट के एसिस्टेंस के साथ नवंबर 1880 में दबाया गया हाला कि ये reward फिर 1886 में उठाया गया और 1913 में राजस्थान में भिल्स भिल राज के establishment के लिए लड़े वही गोदावरी रिवर के रंपा रीजिन नौर्थ गुरिला वार्फेर का witness था गुरिला वार्फेर गुरिला वार्फेर का witness था गुरिला वार्फेर इंग्लिश और सेमी ट्राइबल इन्हाबिटेंट्स के बीच सी जो की अगस्ट 1922 से में 1924 में अलूरी सीता रामा राजू की लीडर्शिप में लड़ी गई अब हम tribal resentment पढ़ते हैं यानि की नाराजगी के causes पढ़ेंगे तो बिटिश रूल में बहुत सारे tribal revolts हुए ट्राइबल पीपल के primary grievance यानि शिकायत लगबग हर एक जगे जगे थी यहीं था कि बिटिश या प्लेन के लोगों के द्वारा उनके cultural और economic lives में interference किया जाना बिटिश ने tribes की sufferings यानि कष्ट को ना देखकर intruders यानि घुस्पेंटियों को support किया tribes ने tribes के कोई भी reward सफल नहीं रहे पर tribes ने निश्चेत रूफ से fact को उजागर कर दिया कि British colonial rule, biased rule और regulations अनि कि नियमों और कानूनों का समर्तन को support करता था और exploitation और thrived शोशन और संपन पर बेस था यहां आमारा chapter खतम होता है